दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सऊदी अरब की ministryofhumanresource के बारे में, क्योंकि उन्होंने आज एक एडवाइजरी जारी करते हुए कहा है कि और चार सेक्टर्स के नाम बताए हैं कि इन चार सेक्टर्स में अब सिर्फ और सिर्फ सऊदी ही काम करेंगे। और साथ साथ ये भी कहा है कि ये जो नियम है 31 दिसंबर 2021 से लागू होगा, यानी कि 2022 से सिंपली एक दिन पहले से नियम सऊदी अरब में लागू हो जाएगा। तो दोस्तों, और मैं उन लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि जो लोग सऊदी अरब से अब अपने देश वापस जाना चाहते हैं वो सिंपली सऊदी अरब में जो बूस्टर डोज है वो लेकर जाएं और अपने तवक्कलना और सेहती के जो सर्टिफिकेट है उनको सेव कर लें या फिर उनका प्रिंट निकलवा कर लेमिनेशन कराकर अपने पास रख लें, क्योंकि आगे जाकर अगर आपका सिम कार्ड बंद हो जाए, आगे जाकर आपका मोबाइल खो जाए या सिम कार्ड खो जाए तो आपको कोई प्रॉब्लम ना हो दोबारा आने में। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अगर आपने अभी तक unlimited seekho चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए, क्योंकि ऐसे ही यूजफुल कंटेंट और टॉपिक्स मैं हर रोज़ आप लोगों के लिए लेकर आता रहता हूं। तो दोस्तों, चार जो कैटेगरीज उन्होंने बताई है, तो सबसे पहले उन्होंने रखा है टेक्निकल इंजीनियरिंग, यानी कि जो लोग टेक्निकल इंजीनियर थे सऊदी अरब में किसी अदर कंट्री के, सिंपली अब उनको हटा करके सऊदी अरब के टेक्निकल इंजीनियर बना दिए जाएंगे और उनको हटा दिया जाएगा। अब उनको कोई भी काम दे दिया जाए या फिर वीज़ा एक्सपायर होने पर, इकामा एक्सपायर होने पर उनको अपने वतन भेज दिया जाए, ऐसी कोई अपडेट नहीं आई है अभी तक। और दोस्तों, दूसरी जो कैटेगरी है वो है स्कूल ड्राइविंग, यानी कि जो अजनबी सऊदी अरब में स्कूल ड्राइविंग यानी कि बच्चों को ले जा रहे थे, छोड़ रहे थे, बस के ड्राइवर थे या किसी छोटी गाड़ी के ड्राइवर थे, वो सिंपली अब हटा दिए जाएंगे, वहाँ पर सऊदी स्कूल ड्राइवर रखे जाएंगे। और दोस्तों, तीसरी जो कैटेगरी है वो है कस्टम क्लियरेंस। तो यानी कि कस्टम क्लियरेंस में यहाँ पर आपको डिटेल में समझा देता हूँ। जैसे कोई कंपनी है, उसको जो एक्सपोर्ट करने वाले लोग होते हैं या फिर इंपोर्ट करने वाले होते हैं, जैसे कि मान लीजिए मैं एक कंपनी में काम करता हूं और मैं जो भी चीज़ें बाहर से आती हैं या भी जो भी चीज़ें अंदर आती हैं बाहर से या फिर जो भी चीज़ें अंदर से जाती हैं बाहर को, उनका हिसाब किताब मैं रखता हूं और उनका बिल बना के मैं कंपनी में सबमिट करता हूं। ये ऐसे जितने भी लोग काम कर रहे हैं बाहर के अजनबी लोग सऊदी अरब में, उनको हटा के सिंपली वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ सऊदी रखे जाएंगे। और जो चौथी कैटेगरी है दोस्तों वो है ट्रांसलेटर, यानी कि अगर सऊदी अरब का कोई बिजनेसमैन है वो किसी अदर देश का रखता है ट्रांसलेटर अपनी लैंग्वेज ट्रांसलेट करवाने के लिए, जैसे कि मान लीजिए मैं सऊदी अरब का हूँ और मैंने किसी अदर कंट्री के लड़के को रखा है कि मैं जैसे अमेरिका जा रहा हूँ तो अमेरिका में उसको लेकर जाऊँगा, वहाँ की लैंग्वेज मुझको ट्रांसलेट करके वो बताएगा, तो ऐसे लोग अब नहीं रखे जाएंगे बाहरी, अब सिर्फ और सिर्फ सऊदी ट्रांसलेटर ही रखे जाएंगे। दोस्तों, ये थे चार टॉपिक्स जो मुझे लगा कि आप लोगों के साथ शेयर कर देने चाहिए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। मिलते हैं आपको अगली वीडियो में किसी अगले टॉपिक के साथ।